Hey kids, welcome to your own Aakash BYJU'S NEET channel. I am Dr. Pankhuri Miglani, your biology teacher. बच्चों, आज का जो टॉपिक है ना, वो बड़ा बड़ा ज्यादा मायने रखता है किसी भी NEET एस्पिरेंट के लिए। और ये एक ऐसी बात है जो हम करना भूल जाते हैं अक्सर एग्जाम सेंटर, अ, में जाने तक, और हम एग्जाम सेंटर में सब तैयारी होने के बावजूद, सारी रिवीजन होने के बावजूद एग्जाम सेंटर में हमें ये एहसास होता है कि काश कोई बता देता कि इस अनएक्सपेक्टेड पेपर पैटर्न से कैसे लड़ाई करें। और ये सेशन मैंने इसलिए, आज मैं इसलिए लेकर आ रही हूं आप सबके सामने क्योंकि neet 2022 में बहुत सारे बच्चों के साथ ऐसा हुआ था कि बायो का पेपर उनकी एब्सोल्युटली स्टनिंग तैयारी होने के बावजूद, they had the best preparation, उनको फिजिक्स भी आती थी, केमिस्ट्री भी आती थी। मैं उन मेहनती बच्चों की बात कर रही हूँ जिन्होंने एक्चुअली 2 साल मेहनत करी है, हुआ सीरियस एस्पिरेंट्स। और डबल सब्जेक्ट बायो, हमें शुरू से पता है कि बॉटनी, जूलॉजी, बायोलॉजी एक डबल सब्जेक्ट है, 360 marks, 50% of the paper bio पर निर्धारित है। और हर बच्चा एग्जाम सेंटर में जाता है और उसको बायो से बड़ी एक्सपेक्टेशन होती है कि भाई मुझे अगर 720 में से मान लो 700 या 680, जो कि एक अच्छा स्कोर माना जाता है, 650 टू 720, मैं बोलती हूँ आप 720 के लिए एम करो, तो वो उसको पता होता है कि मैक्सिमम मेरा यील्ड कहाँ से आएगा भाई, बायो से आएगा। हाँ, तो इस बार बच्चों के साथ क्या हुआ कि बायो का ही पेपर neet 2022 में उनका इतना वक्त खा गया, पेपर का पैटर्न इतना अजीब था, इतना अलग था कि कई बच्चों ने बाहर आकर बोला कि मैम हमें ऐसा लगा कि पूरी तैयारी होने के बावजूद जो पेपर का टाइप है, we were not meticulous, we were not prepared enough to deal with it, है ना। तो बेटा इसी को ही बोलते हैं स्ट्रैटेजी, और इसीलिए ये स्ट्रैटेजी, स्ट्रैटेजी सेशन है। मियरली तैयारी होना आपको जंग नहीं जितवाएगा, लेकिन एक स्ट्रैटेजी होना, एक स्किल होना बहुत बहुत जरूरी है। तो उसके बारे में बात करते हैं। Is there any best way to attempt the NEET UG question paper? देखो बच्चों, आ, किसी साल पेपर इजी आता है, किसी साल पेपर मुश्किल आता है। अब ये जो वर्ड मुश्किल है ना बच्चों, ये वर्ड को समझना बड़ा जरूरी है। एक्चुअली पेपर मुश्किल नहीं होता, क्योंकि अब आपका जो सिलेबस है भाई वही 40 चैप्टर्स में से, मैं बायो की बात कर रही हूँ, वही 40 चैप्टर्स, वही फिजिक्स के चैप्टर्स, वही केमिस्ट्री के चैप्टर्स में से पेपर आना है। और अगर मैं अपनी बायो की बात करूं तो एनटीए एनसीईआरटी से बाहर भी नहीं निकल रही है। यानी कि हमारा जो आ, हमारा जो प्रिपरेशन वाला फील्ड है, यानी कि क्वेश्चंस का आने वाला फील्ड है, वो बहुत छोटा हो चुका है बच्चों। तो उस हिसाब से तो पेपर इजी ही आएगा, हर साल इजी ही आता रहा है। तो फिर ये मुश्किल क्या होता है? It is always the pattern of the paper जो उसको मुश्किल या आसान कर सकता है। एंड that necessarily, ध्यान से इस बात को समझो, it is not dependent on तुमने कितनी बार सिलेबस कर लिया, तुमने कितनी बार रिवीजन की है। The pattern of the paper could be a shocker. जैसे neet 2022 में बायो का पेपर, बॉटनी का पेपर बेहद लेंदी था, मल्टी स्टेटमेंट क्वेश्चंस थे, है ना। तो कैसे डील करना है, पहले ध्यान रखो कि तुम्हारा पेपर चार सेक्शंस में डिवाइडेड है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी और जूलॉजी। मानने वाली बात है कि ये अकेला तुम्हारा डबल सब्जेक्ट है, है ना। अब एमसीक्यू टाइप ऑफ क्वेश्चंस हैं और तुम्हारे पास तीन घंटे हैं, ठीक है। अब 2020, 21, 22 ये जो कोविड वाला टाइम था, इसमें हमें 200 मिनट्स दिए, तीन घंटा 20 मिनट दिए। आगे जाके मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि पेपर का पैटर्न नॉर्मल हो जाएगा, वही तीन घंटे का पेपर हो जाएगा, राइट। अब हमें यह भी ध्यान रखना है कि हर एक सब्जेक्ट में हमारे पास 180, 180, 180, 180। मेरा टारगेट है कि मैं अपने 180 मार्क्स स्कोर कर लूं। सही बात है, पूरी तैयारी मैं करके गई, लेकिन जो सब्जेक्ट की टाइप है उसको ध्यान देना बड़ा जरूरी है। Type of subject is not based on what you like. कई बच्चे होते हैं जिनको फिजिक्स पसंद होता है, कई बच्चे होते हैं जिनको बायो ज्यादा पसंद होता है, कई बच्चे होते हैं जिनका केमिस्ट्री बहुत फैबुलस होता है। बेटा आपका फेवरेटिज्म सब्जेक्ट की तरफ यहाँ पे मैटर नहीं करता। हर सब्जेक्ट की अपनी एक टाइप होती है, अपनी एक फितरत होती है। तो टाइप ऑफ सब्जेक्ट को अगर देखें तो बॉटनी जूलॉजी यानी कि बायोलॉजी का जो सेक्शन है दैट इज ओवर्टली कंसेप्चुअल, बेहद कंसेप्चुअल है। फिर हम केमिस्ट्री में जाएं तो it is a mix, it is a mix of concept and calculations, concept and calculations. और अगर मैं फिजिक्स की बात करूं तो वो मोस्टली कैलकुलेटिव होता है। neet 2020 में मुझे बच्चों ने ये बताया कि मैम फिजिक्स की जो कैलकुलेशंस आई थी ना वो इजी थी, वो काफी लेंदी या कंफ्यूजिंग कैलकुलेशंस नहीं थी, right. So that is also, that can also happen. तो हर साल जो पेपर का पैटर्न होगा ना वो अलग हो सकता है। आपको टीचर्स ये बता सकते हैं कि इस चैप्टर में से ये पॉसिबल क्वेश्चंस हैं, आपको ये बताया जा सकता है, आप प्रिडिक्ट कर सकते हो कि आजकल क्या इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आ रहा है, किस चैप्टर की कितनी वेटेज है, भाई इस चैप्टर में से दो एमसीक्यू आते हैं, इस चैप्टर में से पांच आ जाते हैं।
ठीक है, लेकिन पैटर्न ऑफ द पेपर वो एनटीए के हाथ में है। तो सबसे पहले जब क्वेश्चन पेपर आता है, अपना फेवरेटिज्म ना रखें कि मुझे फिजिक्स या केमिस्ट्री पसंद है। यूजुअली 90% मैं भी यही सजेस्ट करती हूँ कि बायो पहले करो। बायो इसलिए पहले करो क्योंकि बायो का जो कंसेप्चुअल पेपर है, every question will not take more than 30 seconds. 30 second is the maximum time. कभी-कभी कुछ क्वेश्चंस का इतना डायरेक्ट आंसर होता है कि 10-20 सेकेंड में हमें आंसर पता होता है। लेकिन the catch in the story is कि जब क्वेश्चन पेपर आता है आप उसको एक बार फटाफट एनालाइज करें। आप बॉटनी जूलॉजी सेक्शन में जाएं, आप देखें कि कहीं बायो में ऐसा तो नहीं है कि दोबारा से question after question, question after question, multi statement questions आ गए हैं। ठीक है, वो फटाफट देख के पता लग जाता है। आप खोलो अपनी inorganic chemistry, organic chemistry, physical chemistry, देखो कि इस बार क्या पैटर्न है, what is the basic, uh, tune of the paper. हाँ, ताकि बायो में जैसे इस साल मेरा उन बच्चों को यही जवाब था कि बॉटनी जूलॉजी में जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, कोई क्वेश्चन ऐसा है जो मल्टी स्टेटमेंट है, जो ज्यादा टाइम ले रहा है, आपको सबसे पहले बायो के सेक्शन में भी वो क्वेश्चंस करने चाहिए थे जो डायरेक्ट हैं। भाई 40% पेपर तो वो भी था direct question, what is this known as, तो हम पहले वो सॉल्व कर सकते थे। तो spend a while, spend at least 5 minutes, 5 to 7 minutes to analyse your question paper, right. उसके बाद आप बायो से सपोज आपने स्टार्ट किया, राइट, आपने जब बायोलॉजी से स्टार्ट किया तो सबसे बड़ी गलती, स्पेशली जिन बच्चों को ये बड़ा कॉन्फिडेंस होता है कि मेरा तो बायो डन है। अच्छा, बायो में भी ना कई बच्चों की बॉटनी अच्छी होती है, कई बच्चों की जूलॉजी अच्छी होती है, है ना। तो हमेशा उस सेक्शन से स्टार्ट करो जो आपका परफेक्ट है, ठीक है। तो बॉटनी से सपोज आपने स्टार्ट किया या जूलॉजी से स्टार्ट किया, किसी भी क्वेश्चन पर आप ध्यान रखें कि आप मोर देन 30 सेकेंड स्पेंड नहीं कर रहे हैं, मैक्सिमम 45 सेकेंड्स। अगर आपको लगता है कि आप किसी क्वेश्चन में अड़ रहे हो, हम्म, कई सारे ऐसे क्वेश्चन थे बॉटनी में, है ना, which of the following are the correct features of the vascular bundle, या ऐसे कुछ, कई बार कुछ बोनस क्वेश्चंस हो जाते हैं जिसमें आंसर ही नहीं निकलता है कुछ। अगर हम उस पर 1 मिनट, 1.5 मिनट, 2 मिनट लगा देंगे, हम अपने केमिस्ट्री और फिजिक्स के 180 वाले सेक्शन से हमारी जो यील्ड है, जो हमारी उपज है, वो कम कर रहे हैं। तो ऐसा ना कीजिएगा, काफी प्रैक्टिकल रहिएगा। सिंपल क्वेश्चंस पहले करोगे, ये सेम पैटर्न, अच्छा तभी के तभी आप ओएमआर शीट में मार्क कर दें, या so mark as you solve, mark as you solve. उसके लिए आप बाकी टाइम ना रखें, क्योंकि कई बच्चे ये बोलते हैं कि मैम हमने सॉल्व कर लिया था पेपर, लेकिन हमारे पास ओएमआर में मार्क करने का टाइम नहीं बचा, मेरे तो 10-20 एमसीक्यू ऐसे ही रह गए। तो यार ये गलती मत करना प्लीज।
आप जैसे जैसे क्वेश्चन आपको श्योर है, क्योंकि आपने सिंपल क्वेश्चंस उठाए हैं, यूजुअली वो क्वेश्चंस हैं जो आपको आंसर आपको पता है, पहली बारी में क्वेश्चन पढ़ते आपके जहन में उसका जवाब आ गया, तो आप उसी वक्त उसमें ओ एम, ओ एम आर में मार्क कर दें। सेम पैटर्न आप फिजिक्स केमिस्ट्री में फॉलो करें। अच्छा, अब केमिस्ट्री के बारे में एक बात ध्यान रखना, बायो में हमने देख लिया, सपोज हमने बॉटनी से स्टार्ट किया, सपोज हमने जोलॉजी से स्टार्ट किया, हमें वो ईजी लगता है। केमिस्ट्री में आपकी जो फिजिकल केमिस्ट्री है वो यूजुअली कैलकुलेटिव होती है, फिजिकल केमिस्ट्री कैलकुलेटिव होती है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में भी टाइम लग जाता है, बहुत ज़्यादा इक्वेशंस होती हैं, कई बार हमें इक्वेशंस याद करने में, रिकैपिचुलेट करने में टाइम लग जाता है। उसके बाद हमारी inorganic chemistry is usually direct conceptual chemistry. तो मैं बच्चों को यूजुअली ये बोलती हूँ, अच्छा कई बच्चे ऐसे हैं मैंने देखा इतने सालों में जिनकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री स्पेशली बड़ी अच्छी होती है एज कंपेयर टू इनऑर्गेनिक, बोलते हैं मैम हमसे रट्टे नहीं मारे जाते, inorganic chemistry and physical chemistry, है ना। तो आप ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से स्टार्ट करें, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से स्टार्ट करें, लेकिन अगर कोई क्वेश्चन 45 सेकेंड से ज्यादा ले रहा है उसको छोड़ दो, मार्क एज यू सॉल्व, और लास्ट में आप फिजिकल केमिस्ट्री करेंगे। So do organic and inorganic first. सही बात है। इस हिसाब से ऐसा देखो, पेपर में एक चीज याद रखना, you are on the right path अगर as you solve the paper आपको अपने स्कोर पर कॉन्फिडेंस आ रहा है। ऐसा ना हो कि आप जैसे जैसे पेपर में आगे बढ़ रहे हैं ना सॉल्व करते हुए, आपका कॉन्फिडेंस, आपका मॉरल स्टेटस कम हो रहा है। That is a wrong indication. Okay, so you, you should have a bigger smile as you solve कि हाँ यार इतने मार्क्स तो मेरे आ जाएँगे। जो क्वेश्चन छोड़ रहे हो उसके लिए चिंतित ना हो अक्सर, क्योंकि आपको पहली बारी में इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा as you solve the simple questions, as you solve inorganic chemistry first, कि आप जब फिजिकल ऑर्गेनिक के टफ क्वेश्चंस पे भी, लेंदी क्वेश्चंस पे भी पहुंचोगे तो आपका brain could process, could come to an answer because it is, it is feeling happy कि already it is feeling sorted कि मैंने ऑलरेडी कुछ तो स्कोर निकाल लिया है। जब आप क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं, अक्सर मैंने ये देखा है कि बच्चे शुरुआत में पेपर में बड़ा फोकस्ड होके सॉल्व करते हैं। देखो ये कहानी है मेमोरी की। आपने 2 साल पढ़ाई की है, ऐसा तो है नहीं कि आपने लास्ट दिन में, लास्ट के एक हफ्ते में, एक महीने में सारे चैप्टर्स कर लिए हैं। सिलेबस बहुत वास्ट है यार, 2 साल का फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का सिलेबस है। तो हो सकता है कि कोई एक ऐसा पोर्शन हो जो आपने 2 महीने पहले, 3 महीने पहले किया था और आपने एंड में नहीं रिवाइज किया, ऐसा हो सकता है। तो ये गेम हो जाती है कि हमारी मेमोरी कितनी शार्प है, और आपकी मेमोरी तभी शार्प रहेगी अगर आपका focus throughout the exam consistent रहेगा, डावाडोल फोकस नहीं रहेगा। अब अक्सर हमारा, जैसे कई बच्चों ने मुझे ये बोला कि मैम क्योंकि बायो ने मेरा आधे से ज्यादा टाइम खा लिया था, my hand started sweating and I didn't have enough focus and confidence while solving physics chemistry. This is the biggest mistake you do.
तो आपको उस वक्त, that is why you should follow the strategy कि मैं पहले तीनों सेक्शंस के सिंपल क्वेश्चन कर रहा हूं ताकि मेरा एक कंसिस्टेंट कॉन्फिडेंस और focus throughout the three sections बना रहे and I can gain maximum marks out of my strong points, strong portions of the paper, है ना, the easy question, so called easy questions, easy for you, है ना, easy questions of the paper. तो ये बड़ा आपको ध्यान रखना है। और इसमें एक और ध्यान रखिएगा कि कई बार ऐसा होता है कोई एक क्वेश्चन सामने आता है और हमें लगता है यार ये कॉन्सेप्ट तो मेरा बेस्ट कॉन्सेप्ट है, मेरा फेवरेट कॉन्सेप्ट है, डायकॉट रूट का स्ट्रक्चर तो मेरे को क्लास में सबसे अच्छा आता था जब मैम मुझसे क्वेश्चन पूछती थी, how come I am not able to solve this question, तो हम इमोशनल हो जाते हैं। So don't get emotional, don't get emotional about questions. क्यों बेटा, आप शायद याद नहीं रखते हो, बहुत बच्चे इस बात को मिस कर देते हैं कि देखो एक तो 45 सेकेंड से एक्सीड नहीं करना है। मान लो आपका, आपके पास इतना टाइम है, आप अपने सेकेंड राउंड ऑफ सॉल्विंग में हो, you can give 1 minute, लेकिन अगर आप क्वेश्चन में 1 मिनट से भी ज्यादा एक्सीड कर जाओगे ना, move to a different question if you spent a lot of time, this lot of time is more than 1 minute. सुनो ध्यान से, अक्सर जैसे जैसे टाइम बढ़ता है ना, जैसे जैसे ये एक मिनट क्रॉस होता है ना, अपन negative marking की तरफ भी बढ़ सकते हैं। So please don't forget that negative marking is the biggest evil of NEET UG. We should not go for negative marking. Don't get emotional for a concept. Again, I'm repeating, हो सकता है आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी एक्सीलेंट थी, आपको सारा कुछ आता था, but on that day the pattern of the question, how twisted it is, what is the language of the question, please don't expect कि मुझे तो सब सॉल्व करना है, सारे 5 मिनट मैंने इसी बायो के क्वेश्चन पे लगा देना because it is my favourite concept. And please don't get, don't go for negative marking इस चक्कर में। जो श्योर है वो सॉल्व करें, जो नहीं आता है let it go. So these were some of the tips that I had to give you about planning your time in the paper very, very wisely. ये 3 घंटे हमारे फ्यूचर या तो बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं। अच्छा, अब to sum it all up, ये जो आपको स्किल मैंने बताई है कि क्या कैसे करना है, इस स्किल को एक्शन में लाने के लिए, to get the skill in action, to get the skill in action, शब्दों से समझना मात्र काफी नहीं है, you have to solve Papers, previous year papers. इसीलिए मैं अपने बच्चों को बोलती हूँ कि NEET के एग्जाम सेंटर में जाने से पहले कम से कम टेन प्रीवियस पेपर सॉल्व करके जाओ, क्योंकि हर पेपर का पैटर्न और उसमें रिक्वायर्ड स्किल अलग होती है। The more skill set you have, better you will be, better prepared you will be for the final exam. ठीक है, तो इन सब बातों को ध्यान रखना and I hope this will help you. Practice mock test repeatedly and I am sure कि आपको ये जो छोटे छोटे टिप्स हम चैनल पर लेकर आते हैं इससे बेहद बहुत सारी मदद मिलेगी। ये कुछ ऐसी बातें हैं, टेक्निकल बातें हैं जिनको हम इग्नोर नहीं कर सकते, along with the revision and absolutely stunning concept clarity जो आप क्लासेस में कर ही रहे हो। Right people, share this session with everybody, hit the like button and subscribe to Aakash BYJU'S NEET channel for more such amazing tips. I'll see you in the next class. Bye-bye.